नमस्कार दोस्तों, कभी कभार होता क्या है, हमको कंप्यूटर में ढेर सारा टाइप करना होता है, यानी कि laptop में कभी कभार हमको ढेर सारा टाइप करना होता है और वो टाइप करना अगर हिंदी में होता है तब हमको और ज़्यादा परेशानी होती है, क्योंकि हिंदी में अक्सर टाइपिंग हमारी कमज़ोर होती है। तो अगर आपकी हिंदी टाइपिंग कमज़ोर है और बहुत धीरे धीरे आप हिंदी टाइपिंग करते हैं तो ये वीडियो आज हेल्प करने वाला है आपको काफ़ी हद तक। आपको सिंपल सा कुछ नहीं करना है, दो चार चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ आप आसानी से अपने कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग voice typing में कर सकते हैं। जी हाँ, जैसे हम मोबाइल में अपने voice typing करते हैं, हिंदी को फटाफट लिख लेते हैं गूगल voice typing के द्वारा, ऐसे ही सेम तरीके से हम आज कंप्यूटर में या laptop में हिंदी voice typing कैसे करते हैं वो सीखेंगे। तो आइए सीधे चलते हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर।
सबसे पहले आपको करना क्या है, जैसे मान के चलिए मैंने यहाँ पर कोई फाइल ली, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट मैंने लिया और इस डॉक्यूमेंट पर हमको काम करना है और इस डॉक्यूमेंट को हमने खोल लिया। सपोज that हम इस पर कोई भी कुछ भी टाइपिंग कर रहे हैं, पहले सपोज that हमने इंग्लिश में टाइपिंग की और उसके बाद हमने सेलेक्ट किया हिंदी में और हमने हिंदी में टाइपिंग शुरू की और हिंदी में टाइपिंग शुरू करने के बाद हमें मालूम है कि हिंदी में हमारी टाइपिंग स्पीड स्लो है। तब हम जो ऑप्शन मैं आज बताने वाला हूँ वो कैसे यूज कर सकते हैं, आइए बहुत आसानी से समझते हैं। हम इसको मिनिमाइज कर देंगे और इसके बाद सबसे पहला स्टेप जो करना क्या है, उससे पहले एक बताने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता दूं। आपका जो laptop हो या आपका डेस्कटॉप इंटरनेट से कनेक्टेड होना चाहिए, अदरवाइज आप voice typing का आनंद नहीं उठा पाएंगे। सबसे पहले करना क्या है, आपको गूगल क्रोम खोलना है। गूगल क्रोम खोलने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आएगा और इस टाइप का इंटरफेस सबके गूगल क्रोम में आता है। और यहाँ पर ये जो देख रहे हैं नौ डॉट्स दिए हुए हैं यहाँ पर, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये गूगल के ऐप्स हैं, यहाँ पर आपका अकाउंट दिखेगा। अकाउंट के बाद यहाँ पर ये गूगल के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं यहाँ पर सारे के सारे दिखेंगे बहुत आसानी से। तो यह हमको क्लिक किस पे करना है, गूगल का जो प्रोडक्ट है डॉक्स पे। यहाँ पर हमने डॉक्स पे क्लिक किया और डॉक्स यहाँ पर खुल जाता है। इसके बाद हमने क्या किया, ब्लैंक डॉक्यूमेंट कोई भी सेलेक्ट कर लिया। अब इस टाइप से ये हमारा ब्लैंक डॉक्यूमेंट यहाँ पर खुल जाएगा। और ये भी आपको बता दें, google docs भी वैसे ही वर्क करता है जैसे हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे काम करते हैं, यानी कि एम एस वर्ड पे काम करते हैं। यहाँ पर गूगल डॉक हमने खोल लिया है। अगर गूगल डॉक आपके में मोबाइल में भी है, तो मोबाइल में भी इस ऑप्शन का आनंद आप उठा पाएंगे। हम फिलहाल laptop पर वॉइस टाइपिंग की बात कर रहे हैं। अब हमने ये गूगल डॉक खोल लिया। गूगल डॉक के बाद हमको कौन से ऑप्शन में जाना है, यहाँ पर ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगा टूल्स। टूल्स पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आएगा voice typing. Voice typing यहाँ पर ऑप्शन आएगा, इसको हम कंट्रोल शिफ्ट और एस बटन से भी ऑन कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर क्लिक करते हैं वॉइस टाइपिंग। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा चेंज और करना पड़ेगा। यहाँ पर क्या करना है, इंग्लिश यूके जो लिखा हुआ है, इंग्लिश यूके के स्थान पर आपको यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है और हमको यहाँ पर हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है। ढेर सारी लैंग्वेजेस का ऑप्शन मिलेगा। और एक चीज़ मैं बता दूं, आप इंग्लिश भी इसमें वॉइस टाइपिंग, जो भी लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर देंगे उस लैंग्वेज में ये वॉइस टाइपिंग करेगा। अब यहाँ पर हमने ये लैंग्वेज हमने हिंदी सेलेक्ट कर ली और इस माइक पर हम टच करेंगे। बेहतर टाइपिंग के लिए, बेहतर वॉइस टाइपिंग के लिए आपको अपने laptop में एक माइक कनेक्ट कर लेना है। माइक वही आपको 3.5 जो एम एम जैक है उसमें लगा देना है। मोबाइल का ईयरफोन भी बहुत बेहतर काम करता है। यहाँ पर हम शुरू क्या करेंगे, अब जैसे हमने यहाँ पर टच किया, मान के चलिए मुझको एक कहानी लिखनी है। देखिए मुझको एक कहानी लिखनी है, फिर दोबारा इसने बोला, जो मैं बोलूँगा वो सारी चीज़ें ये टाइप करेगा। एक राजा था, उसके तीन रानियां थीं। राजा का नाम दशरथ था। राजा के चार बेटे थे। तो इस टाइप से आप जितना भी लिखते जाएंगे और वो सारा कुछ यहाँ पर टाइप करता चला जाएगा। जितना भी आप इसमें लिखते हैं और बहुत अच्छे से ये टाइप करेगा। तो है ना ऑप्शन ये बहुत मज़ेदार। अब जैसे ही हम माइक पर क्लिक करेंगे ये हमारी टाइपिंग स्टॉप हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल प्लस सी दबा के, और कॉपी करने के बाद फिर इसको मिनिमाइज कर देंगे। मिनिमाइज करने के बाद जो जिस डॉक्यूमेंट में हम वर्क कर रहे थे, यानी कि इस डॉक्यूमेंट में हम वर्क कर रहे थे, यहाँ पर लाके हम पेस्ट भी कर देंगे। पेस्ट करने के बाद इसको हल्की फुल्की सी एडिटिंग कर लेंगे जो हमको चाहिए है। एडिटिंग करने के बाद हमारा काम बहुत आसान हो जाएगा। अब यहाँ पर हमने एडिट कर लिया और यहाँ पर वर्ड डॉक्यूमेंट में आके हम बहुत बेहतर तरीके से एडिट कर सकते हैं जैसा हम चाहते हैं। और यहाँ पर देखिए बहुत आसानी से हमने चार लाइनें बहुत कम टाइम में टाइप कर ली हैं वॉइस टाइपिंग से। तो कितना भी बड़ा लिखना हो आप आसानी से इसमें टाइप कर सकते हैं। ऐसे ही टेक्निकल वीडियोस मैं और भी आपको बेहतर सिखाने के लिए लेके आता रहूँगा।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, ताकि दूसरे लोग भी इस टेक्निक को जान सकें। Thank you so much.